Hey guys, welcome back to Twin Flame Now channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो आ, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है हम सब के लिए। ये है जजमेंट्स के ऊपर, जो हम दूसरों के लिए जजमेंट्स रखते हैं वो कहाँ से निकल के आती हैं। जजमेंट्स ईगो से निकल के आती हैं, राइट? जितनी भी जजमेंट्स आप दूसरों के लिए रखते हो वो ईगो से निकल के आती है, क्योंकि हार्ट को सिर्फ अनकंडीशनल लव के बारे में पता है, जजमेंट्स के बारे में नहीं पता। ये हमारे पैटर्न्स होते हैं जो हमने या तो बचपन से सीखे हैं या बाद में सीखे अपनी लाइफ में। जजमेंट्स जब हम क्रिएट करते हैं किसी के लिए तो वही हमारी लाइफ में भी मैनिफेस्ट होता है। जजमेंट्स हम दूसरों के लिए जो रखते हैं वो राइट और रॉन्ग से निकल के आती हैं, बट सबका परसेप्शन लाइफ जीने का अलग है। यूनिवर्सल ट्रुथ एक ही है, और यूनिवर्सल ट्रुथ क्या है? Love, unconditional love. Universal truth एक ही है, अनकंडीशनल लव। अगर आप अपनी लाइफ में अपने twin flame के लिए जजमेंट रख रहे हैं या किसी के लिए आपने लाइफ में ये जजमेंट रखी कि वो आ, इंसान जो है वो डिवोर्स्ड है, आपको ऐसी सिचुएशन दी जाएगी या तो आपकी फैमिली में किसी का डिवोर्स होगा या आपका डिवोर्स होगा। अगर आप किसी के लिए जजमेंट रखते हैं कि ओ ये तो नॉन वेजिटेरियन है, आप ऐसी सिचुएशन में एंड हो जाएंगे जहाँ पे आपका पार्टनर या तो नॉन वेजिटेरियन होगा या फिर आप, आ, आपका twin flame non vegetarian होगा, या आप एंड अप कर दोगे क्रेव करने के लिए नॉन वेज का। यूनिवर्स इसलिए ये सिचुएशन देता है क्योंकि उसको पता है कि दूसरे को जज करना इजी है। अब तुम्हें इस मूवी का हीरो या हीरोइन बनाते हैं और देखते हैं सिचुएशन कैसे मैनिफेस्ट होती है। किसी से डिस्टेंस मेंटेन करना डिफरेंट बात है, किसी के लिए जजमेंट रखना, उसके ऊपर एक लेबल लगाना, वो अलग चीज़ है। आप किसी के लिए जजमेंट रखते हैं कि उसके मल्टीपल पार्टनर्स रहे हैं, सेक्सुअल मल्टीपल पार्टनर्स रहे हैं, आप ऐसी सिचुएशन में आ जाएंगे जहाँ पे सोल सर्चिंग की वजह से आप एक सोल सर्चिंग, एक सोल ऐसी सर्च कर रहे हैं आप जहाँ पे आप मल्टीपल पार्टनर के साथ सेक्सुअली इन्वॉल्व होंगे, या आपके फ्रेंड्स ऐसे होंगे, या आपका twin flame ऐसा होगा।
आप किसी को judge करते हैं कि वो ड्रिंक करते हैं, आपका twin flame या आपके पेरेंट्स या आपके सिबलिंग्स या आपके फ्रेंड्स ऐसे या आपका पार्टनर ऐसा होगा जो ड्रिंक करते होंगे, या आप एंड अप कर दोगे ड्रिंक करने में। ये जजमेंट कहाँ से आती है? ये सुपीरियर और इन्फीरियॉरिटी से आती है। आप किसी को judge करते हैं उनके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के लिए कि इनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, you end up उस सिचुएशन में, राइट? आप किसी को judge करते हैं कि ये कैटलिस्ट twin flame है और ये इंसान की शायद रियल twin flame नहीं है, आप एंड अप होते हो सेम सिचुएशन में। आपको डाउट होने लग जाता है कि ये मेरा twin flame connection है कि ये कैटलिस्ट है, क्या पता इतने सालों बाद एक सिचुएशन का मैं एग्जांपल देती हूँ। कुछ मंथ्स पहले मैंने नया फ़ोन लिया, तो मेरे घर में जो लेडी काम करती थी उनके हाथ से गलती से चार्जर टूट गया, नया चार्जर। ईगो ने रिएक्ट करा, अरे उन्होंने कैसे तोड़ा, उनसे कैसे टूट सकता है, उन्होंने क्यों करा ऐसे, ये वो बोला। ईगो ईगो कैसे कैसे रिएक्ट करती है आपको भी पता है। I end up breaking, फिर मैंने नया चार्जर लाया, I end up breaking that new charger क्योंकि मैंने judge करा था, राइट? तो ये सिचुएशन किसी भी रूप में आपके सामने आ सकती है। आप किसी को judge करते हैं कि वो अनएजुकेटेड है, वो एजुकेटेड नहीं है। आपको अपना ट्विन, आपको ऐसे इंसान से प्यार होता है जो अनएजुकेटेड है। आपकी सराउंडिंग में ऐसे लोग होते हैं जो अनएजुकेटेड हैं। क्यों आपको ऐसी सिचुएशन दी गई है? जब तक हम अपने अंदर की जजमेंट और अपनी ईगो को रिलीज नहीं करेंगे, वो सेम सिचुएशंस हमारी लाइफ में मैनिफेस्ट होगी। हमें रिलीज़ करना होगा अपने twin flame को लेकर जजमेंट, अपने आसपास के लोगों को लेकर जजमेंट और उनके ऊपर लेबल्स लगाना। ये इंसान ऐसा है, ये इंसान ऐसा है, ये इंसान ऐसा है, वो लेबल्स हैं ईगो के, वो आपकी जजमेंट है, हमारी जजमेंट है। हम यहाँ पे किसी को judge करने नहीं आए हैं। सब अपने पाथ पे अपनी पेस पे चल रहे हैं।
अगर आप किसी को जज करते हैं तो उस चीज़ को एक्सेप्ट कीजिए कि हाँ मैं जज करती हूँ, हाँ मैं जज करता हूँ। वो एक्सेप्टेंस जब अंदर होगी, आपके अंदर एक अवेयरनेस आएगी। आपको कैसे पता कि वो इंसान गलत है और वो इंसान कुछ गलत कर रहा है? आपको इस चीज़ का कैसे पता? आपको तब तक नहीं पता लगता जब तक आप सेम सिचुएशन में खुद नहीं आ जाते, राइट? वो पेन से खुद नहीं गुजरते, राइट? अपनी ईगो को डांस मत करने दीजिए। Ego will dance like that. हर वक्त विक्टिमाइजेशन, पिकलिंग कर जाऊँ, क्योंकि माइंड को फूड चाहिए, ईगो को फूड चाहिए, वो आपसे मिलेगा। हेल्दी ईगो जैसी कोई चीज़ नहीं होती। Once you are on this journey of spiritual awakening, you have to release everything, every egoic damn thing. जितने टेम्पलेट्स हैं छोड़ने हैं, जितने टेम्पलेट्स हैं रिलीज करने हैं। किसी को आप जज करते हो कि उन्होंने आपसे पैसे लिए, ये करा वो करा, ऐसे करा वैसे करा, आप एंड अप हो जाओगे सेम सिचुएशन में। Believe me, karma is getting faster now, instant karma. Okay guys, तो please release all the judgments for all the people. I hope मेरी इस वीडियो से आप लोगों को कुछ समझ आया हो, ईगो कैसे डांस करती है। Thank you so much.